Madhya Pradesh में सावन झूमकर बरस रहा है। प्रदेश के पूर्वी हिस्से में भारी बारिश हो रही है। लगातार बारिश के चलते डिंडोरी में नर्मदा नदी उफान पर है। जलस्तर बढ़ने से घाट डूब गए हैं। वहीं नर्मदा नदी के जोगी टिकरिया घाट के पुल पर पानी आ जाने के कारण डिंडोरी जबलपुर मुख्य मार्ग बंद हो गया है। जबलपुर कटनी रेलवे ट्रैक पर पानी के साथ मिट्टी बहकर आने की वजह से इंदौर बिलासपुर ट्रेन का रूट डाइवर्ट करना पड़ा। ट्रेन भोपाल से इटारसी पहुंची और यहां दो घंटे खड़ी रही। मुरैना में चंबल नदी का जलस्तर गुरुवार सुबह 122.60 मीटर पर आ गया। नदी का डेंजर लेवल 138 मीटर है। राजस्थान के कोटा बैराज से नदी में पानी छोड़ा जा रहा है। इस वजह से जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। मौसम विभाग ने जबलपुर समेत 11 जिलों में रेड अलर्ट जारी किया है, जहां अति भारी बारिश हो सकती है। वहीं 18 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है। शहडोल और डिंडौरी जिलों में लगातार हो रही बारिश के चलते जिला प्रशासन ने स्कूलों में अवकाश घोषित कर दिया है। शहडोल कलेक्टर वंदना वैद्य का कहना है कि जिले में बीते दो दिनों से लगातार बारिश हो रही है, जिसके चलते नदी नाले उफान पर हैं। इससे आवागमन में परेशानी हो रही है। कई स्थानों पर जलभराव की स्थिति है। इस समस्या को देखते हुए जिला प्रशासन ने 4 अगस्त तक के लिए जिले के सभी स्कूलों में अवकाश घोषित कर दिया है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार रीवा, शहडोल, जबलपुर, सागर, भोपाल, नर्मदापुरम, ग्वालियर और चंबल संभाग के जिलों के साथ ही बुरहानपुर, खंडवा जिले के अधिकांश स्थानों पर खरगोन, बड़वानी, अलीराजपुर, झाबुआ, धार, इंदौर, रतलाम, उज्जैन, देवास, शाजापुर, आगर जिले के कई हिस्सों में, मंदसौर, नीमच जिले में कुछ जगहों पर वर्षा या गरज चमक के साथ बौछारें पड़ सकती हैं। अब आइए आपको बताते हैं मौसम विभाग ने किन जिलों के लिए रेड अलर्ट, ऑरेंज अलर्ट और येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग ने जबलपुर, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, मंडला, बालाघाट, डिंडौरी, विदिशा, रायसेन, नर्मदापुरम, बैतूल जिले के कुछ स्थानों पर अत्यधिक बारिश होने की संभावना जताते हुए रेड अलर्ट जारी किया है। इस दौरान यहां 8 से 9 इंच तक बारिश हो सकती है। साथ ही कटनी पन्ना जिले में कुछ स्थानों पर अति भारी बारिश की संभावना है। यहाँ 7 से 8 इंच तक पानी गिर सकता है। रीवा, सतना, अनूपपुर, शहडोल, उमरिया, दमोह, सागर, छतरपुर, टीकमगढ़, निवाड़ी, हरदा, गुना, अशोकनगर, शिवपुरी, भिंड, दतिया जिलों में कुछ स्थानों पर अति भारी बारिश की संभावना को देखते हुए मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं सीधी, सिंगरौली, सीहोर, भोपाल, राजगढ़, बुरहानपुर, खंडवा, धार, इंदौर, देवास, शाजापुर, ग्वालियर, दतिया, मुरैना, श्योपुर कला जिलों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। इन जिलों में कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। इस दौरान यहां 3 इंच तक पानी गिर सकता है। अचानक हो रही भारी बारिश की वजह भी आपको बता देते हैं। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार झारखंड के आसपास बना गहरा कम दबाव का क्षेत्र पश्चिम उत्तर पश्चिम दिशा में आगे बढ़ रहा है, जो कि उत्तरी छत्तीसगढ़ के आसपास अवदाब के रूप में बना हुआ है। इसके उत्तर पूर्वी मध्य प्रदेश में पहुंचने की संभावना है। इस दमदार वेदर सिस्टम के प्रभाव से पूर्वी मध्य प्रदेश, जबलपुर, शहडोल, रीवा, सागर संभाग के जिलों में भारी बारिश हो रही है।
इसके साथ ही भोपाल, नर्मदापुरम, उज्जैन, ग्वालियर, इंदौर संभाग में भी मध्यम स्तर की वर्षा हो रही है। रुक रुक कर वर्षा का सिलसिला शुक्रवार को भी जारी रहेगा। ट्रफ लाइन और कम दबाव का एरिया बनने से पूर्वी मध्य प्रदेश में 5 अगस्त तक तेज बारिश का अनुमान है।
अमर उजाला अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। अमर उजाला, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।